हे गाइस, मैं हूं हर्ष और आज हमारे पास है 125 सीसी की सबसे ज़्यादा स्पोर्टी दिखने वाली बाइक। और इस गाड़ी को आप देखोगे ना तो भाई आप देखते ही रह जाओगे, काफ़ी ज़्यादा आपको देखने में अच्छी लगेगी। इसका जो है काफ़ी ज़्यादा शार्प डिज़ाइन बनाया गया है। ये है नई वाली hero की xtreme 125R और इसमें आपको सिंगल चैनल ABS वगैरह मिल जाता है, पूरा फुल डिजिटल वाला मीटर कंसोल, पूरा फुल LED वाला headlight setup, turn signal setup. इसमें अगर आप देखोगे टैंक का डिज़ाइन काफ़ी पसंद आ जाएगा आपको। ये जो है काफ़ी ज़्यादा सही देखने में लगता है भाई, काफ़ी वाइड हैंडल बार मिल जाता है और इसमें आपको स्प्लिट सीट हो गई और इसमें आपको रियर में काफ़ी ज़्यादा चौड़े टायर्स वगैरह मिल जाते हैं। बाकी इस गाड़ी का एक्चुअल प्राइस 95,000 से स्टार्ट हो जाता है। इस गाड़ी को आप देखोगे ना तो बस आप देखते रह जाओगे। मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि इस गाड़ी में आपको इतने ज़्यादा सही लुक मिल जाते हैं, इस गाड़ी में फीचर इतने ज़्यादा मिल जाते हैं और गाड़ी इतनी ज़्यादा स्पोर्टी देखने में लगती है कि 125 सीसी सेगमेंट में इस टाइप की बाइक अभी नहीं आती है। बाकी आपको मल्टीपल ऑप्शन से मिल जाते हैं, लेकिन ये जो है कहीं ना कहीं थोड़ी सी ज़्यादा बेटर है। बाकी फ्रंट से अपन बात करते हैं, फ्रंट से आपको कुछ ऐसी गाड़ी देखने मिल जाती है। यहाँ पे आपको सामने की तरफ DRLs मिल जाता है, जो टर्न सिग्नल है ये LED मिल जाता है। बाकी हेडलाइट सेटअप पूरा प्रोजेक्टर वाला मिल जाता है, पूरा बॉडी मास्क वाला इसमें आपको जो है कुछ ऐसा डिज़ाइन मिल जाता है। फ्रंट में नंबर प्लेट आपको हेडलाइट के ऊपर साइड लगवानी पड़ेगी। बाकी हेड वगैरह काफ़ी आपको वाइड मिल जाता है, टेलीस्कोपिक सस्पेंशन मिल जाता है और ये टेलीस्कोपिक सस्पेंशन काफ़ी अच्छी क्वालिटी का, काफ़ी वाइड मिल जाएगा। मडगार्ड का डिज़ाइन काफ़ी अच्छा मिलता है और ये डुअल टोन फिनिश वाला मिल जाता है। फ्रंट में आपको 240 mm का डिस्क मिल जाता है, इसमें आपको सिंगल चैनल ABS का भी ऑप्शन मिल जाता है और फ्रंट में आपको 90 बाई 90 17 सेक्शंस के टायर मिल जाते हैं, जो कि काफ़ी बढ़िया चीज़ है। बाकी फ्रंट लुक कुछ ऐसा आ जाता है गाड़ी का और भाई इसका हेडलाइट सेटअप हो गया, ये सब काफ़ी ज़्यादा सही मिलता है। कि इस गाड़ी कुछ ऐसी देखने मिल जाएगी, काफ़ी सिंपल से मिल जाती है, पूरा फुल डिजिटल वाला मीटर कंसोल मिल जाता है, इसमें आपको ब्लूटूथ कनेक्टिविटी वगैरह भी मिल जाती है। बाकी अगर आप इसको देखोगे इसमें RPM वगैरह बता देगा, गियर पोजीशन इंडिकेशन हो गया, स्पीड हो गया, लो फ्यूल इंडिकेशन, क्लॉक हो गया, average fuel economy, instant fuel economy, service due indication. और आप ब्लूटूथ से जैसे कनेक्ट करोगे तो इसमें आपका कॉल SMS alert हो गया, फ़ोन बैटरी इंडिकेशन वगैरह और भी एक्स्ट्रा जो है आपको और चीज़ें बताती रही गाड़ी। बाकी कुछ ऐसा मीटर कंसोल मिल जाता है, इसकी विजिबिलिटी वगैरह काफ़ी अच्छी है और मीटर कंसोल के नीचे साइड पे आपको पूरी वार्निंग शो कर देता है, तो ये चीज़ काफ़ी अच्छी है। बाकी विजिबिलिटी आप देखो भाई, एकदम ऐसे डे लाइट पे शूट कर रहा हूँ तो अच्छी देखने में लग रही है। बाकी सब कुछ ऐसा हैंडल बार मिल जाता है। स्विचेस की क्वालिटी यार लिटरली 125 सीसी में काफ़ी ज़्यादा बेटर है, मतलब आप देखोगे ना दूसरे ब्रांड से भी कंपेयर करोगे तब भी ये ज़्यादा बेटर ही निकल करके आते हैं। बाकी इसमें आपको बार एंड मिल जाता है, क्लच वगैरह काफ़ी लाइट मिल जाएगा। यहाँ पे आपको i3S का बटन और अपना इलेक्ट्रिक स्टार्ट का स्विच मिल जाता है। इस गाड़ी में आपको 10 लीटर के आसपास का फ्यूल टैंक मिल जाता है और ये आप फ्यूल कैप वगैरह देखोगे ये भी आपको काइंड ऑफ डुअल टोन मिलती है और आपको इसमें ट्रिपल चपल टोन भाई मिल जाता है। मतलब टैंक जो है काफ़ी अलग डिज़ाइन का बनाया गया है, ग्लॉसी ग्रे कलर है, मैट सिल्वर कलर है, ब्लू कलर है, xtreme जो है पूरा 3D में लिखा मिल जाता है और 125R यहाँ पे आपको जो है इसमें टैंक फ्लैप में कुछ ऐसा लिखा मिल जाता है, ये प्रॉपर आपको स्टिकर्स पे मिलता है। बाकी टैंक का डिज़ाइन काफ़ी शार्प है, काफ़ी अच्छा देखने में लगता है। और साइड पैनल की अगर आप देखोगे ना फिट एंड फिनिश है काफ़ी अच्छी, पैनल गैप्स वगैरह काफ़ी आपको कम मिलेंगे।
794 mm के आसपास की सैडल हाइट मिल जाती है, स्प्लिट सीट देखने को मिल जाती है। बाकी आपको रियर पैनल वगैरह जो है थोड़ा सा ऊपर उठा हुआ मिलेगा, जो पिलियन जहाँ पे बैठता है। बाकी यहाँ पे इसमें आपको दिखाऊँ ना तो सीट जो देखो, अगर आप देखोगे तो इसका कंफर्ट वगैरह काफ़ी अच्छा मिलेगा। हालांकि पिलियन को आपको डिसेंट ही कंफर्ट मिलेगा, लेकिन भाई स्टिल जो है राइडर को काफ़ी अच्छा कंफर्ट मिल जाएगा। स्प्लिट वाले ग्रैब रेल वगैरह देखने को मिल जाते हैं। बाकी यहाँ पे कुछ ऐसा था। बाकी अपन इंजन की अब बात करते हैं, स्प्रिंट EBT की आपको यहाँ बैजिंग मिल जाती है। और इंजन के ऊपर बात करते हैं भाई, सबसे पहले इसका इंजन देखो, ये एक 125 सीसी का एयर कूल्ड इंजन मिल जाता है। टो शिफ्टर इस गाड़ी में देखने को मिल जाते हैं, 5 गियर्स इस गाड़ी में आते हैं। इंजन की मैं बात करता हूं तो 124.7 सीसी का इंजन मिल जाता है, जो कि एयर कूल्ड है, जो कि 11.55 PS की पावर और भाई 10.5 न्यूटन मीटर ऑफ टॉर्क देता है। तो इस गाड़ी का पावर फिगर बहुत अच्छा है, टॉप एंड इस गाड़ी का सच में काफ़ी अच्छा है और इसकी स्पीड वगैरह जो है बहुत ज़्यादा, मतलब इनिशियली जो है काफ़ी जल्दी पिकअप ले लेती है गाड़ी। बाकी इस गाड़ी में वो किक वगैरह देखने को मिल जाती है, जो कि काफ़ी अच्छी चीज़ है। हालांकि डिज़ाइन वगैरह तो डिसेंट ही है किक का, लेकिन अच्छा है, मतलब सही है, किक वगैरह मिल रही है तो। बाकी साइलेंसर वगैरह कुछ ऐसे आगे से एक्सटेंडेड है और नीचे तरफ जो है इसकी पाइप चली आती है। इसमें आप देखोगे जो ब्रेक लीवर्स वगैरह हैं ये पूरे ब्लैक कलर के हैं और पूरे मेटेलिक है, मतलब रबर वगैरह यूज़ नहीं किया गया। ब्रेक फ्लूइड आपको यहाँ पे मिल जाएगा और रियर में आपको मोनोसॉक सस्पेंशन मिल जाता है। इसका जो मोनोसॉक सस्पेंशन है थोड़ा स्टिफर साइड पे है। इस गाड़ी का 136 kg के आसपास का वेट मिल जाता है। फुटरेस्ट वगैरह की क्वालिटी काफ़ी अच्छी मिल जाएगी। और यहाँ पे आप देखोगे साइलेंसर जो है ये भी काफ़ी अच्छा मिल जाएगा। एग्जॉस्ट नोट इस गाड़ी का काफ़ी अच्छा, मतलब एकदम क्रिस्प आपको आवाज़ मिलेगी। और मोनोसॉक सस्पेंशन थोड़ा स्टिफर साइड पे है। बाकी फ्रंट वाला जो टेलीस्कोपिक है वो आपको अच्छा मिलेगा। रियर में आपको 120/80/17 सेक्शन का टायर मिल जाता है। 120 सेक्शन का है तो भाई काफ़ी वाइड है, ऊपर से भाई 17 इंच के अलॉय है, तो ये भी काफ़ी अच्छा है। एलॉय व्हील का डिज़ाइन वगैरह आपको काफ़ी ज़्यादा पसंद आएगा, लेकिन भाई रियर में आपको सिर्फ ड्रम ब्रेक का ही ऑप्शन मिलता है। बाकी रियर पैनल वगैरह देखोगे तो भाई काफ़ी सारे इसमें पार्ट्स वगैरह ऐड किए गए हैं, जिसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा बढ़िया देखने में लगता है। फ्रंट से आपको गाड़ी दिखा देता हूँ तो गाड़ी जो है काफ़ी आपको लंबी मिलेगी और ये गाड़ी जो है काफ़ी ऐसे ऊंची टाइप की फील होगी, ये चीज़ तो मेरे को लगती है, क्योंकि रियर वाला पैनल देखो ये भी काफ़ी ऊंचा है, फ्रंट जो हैंडल बार वगैरह है ना ये भी थोड़ा सा ऐसे उठा हुआ है। बाकी इसमें आपको टेल लाइट, टर्न सिग्नल पूरे LED वाले मिल जाते हैं और इसमें आपको अभी जो है मड फ्लैप नहीं लगा हुआ है, ये आपको लगवाना पड़ेगा। हालांकि एक चीज़ और है, एक आप आइडिया ले सकते हो बिना मड फ्लैप के गाड़ी कुछ ऐसी देखने में लगती है। बाकी यहाँ पे आप देखो सारी गाड़ी का डिज़ाइन ही एकदम अलग कर दिया गया है, जिसकी वजह से भाई सेफ्टी वगैरह भी अच्छी मिल जाएगी और लुक वगैरह भी काफ़ी इनहेंस हो जाता है। इसमें आप देखो जो चेन कवर है ओपन चेन कवर है, लेकिन भाई इसका डिज़ाइन कितना अच्छा बनाया गया है, मतलब देखने में काफ़ी अच्छा लगता है। बाकी यहाँ पे आपको पूरा जो है की होल प्लेसमेंट मिल जाता है, इससे अपनी जो है पिलियन वाली सीट आप खोल सकते हो। इस गाड़ी में आपको 180 mm के आसपास का ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाएगा, 136 kg के आसपास का गाड़ी का वेट मिल जाता है। बाकी कैसी लगी आपको गाड़ी यार, ये चीज़ आप कमेंट में ज़रूर बताना। अगर आपको 125 सीसी में एक स्पोर्टी दिखने वाली बाइक चाहिए जिसमें आपको लुक वगैरह काफ़ी ज़्यादा बेटर मिल जाए दूसरे गाड़ियों से जो कि इस सेगमेंट में आती है, और गाड़ी में जो आपको माइलेज मिल जाए, कंफर्ट वगैरह आपको मिल जाए और ऊपर से भाई फीचर वगैरह भी गाड़ी में काफ़ी ज़्यादा बेटर मिल जाए और वैल्यू फॉर मनी बाइक होना, तो ये गाड़ी आपके लिए काफ़ी बढ़िया ऑप्शन हो सकता है। इस गाड़ी के आपको ब्रेक्स वगैरह काफ़ी ज़्यादा बेटर रहेंगे क्योंकि इसमें आपको सिंगल चैनल ABS वगैरह मिल जाता है, तो वो आपकी चॉइस आपको कौन सी लेनी है, सिंगल चैनल ABS वाली मिलनी लेनी है या फिर आपको नॉर्मल डिस्क वाली लेनी है, वो आपके ऊपर है। बाकी इसमें आपको बहुत सारे कलर ऑप्शन मिल जाते हैं तो आप वो भी चूज़ कर सकते हो। और इस गाड़ी में आपको स्प्लिट सीट वगैरह देखने मिल जाती है। कंफर्ट इस गाड़ी का आपको डिसेंट ही मिलेगा, लेकिन इस गाड़ी का माइलेज वगैरह काफ़ी अच्छा है, पावर फिगर वगैरह बहुत अच्छा मिल जाएगा, टॉप एंड काफ़ी अच्छा मिल जाएगा। बाकी इस गाड़ी को लेने का प्लान करो तो पहले गाड़ी जा करके देखो, चला करके देखो, फिर डिसाइड करो, तो आपके लिए काफ़ी बढ़िया ऑप्शन हो सकता है। वीडियो कैसा लगा यार कॉमेंट में जरूर बताना। मिलते हैं अपने एक और नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।